डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये क्लास सिक्स का मैथ है, एनसीईआरटी का मैथ, एक्सरसाइज 5.8 चैप्टर 5 है और इसमें जो क्वेश्चन दिया हुआ है तो ये क्वेश्चन जो है विशेष करके समझने का क्वेश्चन है, यहाँ बनाने के लिए विशेष कुछ भी नहीं है। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर वन में examine whether the following are polygons. यहाँ पे पता करने के लिए कह रहा है कि इसमें से पॉलीगॉन्स कौन सा है। If any one among them is not, अगर इसमें से कोई नहीं है, पॉलीगॉन नहीं है, से वाई, तो फिर वो क्यों नहीं है, उसके पीछे रीजन मांग रहा है। तो सबसे पहले हमको जानना होगा कि पॉलीगॉन्स होते क्या हैं। पॉलीगॉन्स में दो चीज़ मायने रखती है। पॉलीगॉन्स जो होते हैं वो सबसे पहले क्लोज फिगर होना चाहिए, क्लोज, सब तरफ से बंद, जैसे कि ये बंद है और ये ओपन है, इसमें हम अंदर घुस सकते हैं और फिर बाहर निकल सकते हैं, तो ये हो गया ओपन फिगर। और क्लोज फिगर में हम अंदर घुस नहीं सकते और जो अंदर है वो बाहर नहीं आ सकता, वो क्लोज हो गया। तो उस तरह से क्लोज फिगर होना चाहिए और वो फिगर जो बना हुआ हो वो लाइन सेगमेंट के द्वारा, इस तरह से लाइन सेगमेंट से बना हुआ होना चाहिए। इस तरफ से कर्व लाइन जो है इस तरह से नहीं होना चाहिए। तो सिंपली समझना है कि एक closed figure made with line segments is a polygon. तो इस तरह से दो बातें इसमें मायने रखती है। तो यहाँ फर्स्ट में दिया हुआ है, ये जो फिगर ए नंबर में दिया हुआ है ये पॉलीगॉन नहीं है। तो नहीं है, क्यों नहीं है? क्योंकि ये क्लोज नहीं है, क्लोज फिगर नहीं है। तो इसका रीजन हम लिख के दे सकते हैं, तो लिख देते हैं। मैं क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे लेते हैं और इसका ए नंबर है, ठीक है, ए नंबर है। तो यहाँ पे सबसे पहले लिखते हैं it is not a polygon. तो इस तरह से हम इसका रीजन दे सकते हैं, it is not a polygon because it is not a closed figure, क्योंकि ये क्लोज्ड फिगर नहीं है। अब यहाँ पे ये पॉलीगॉन तो दिख रहा है कि ये पॉलीगॉन है, तो बिल्कुल ये पॉलीगॉन है क्योंकि ये क्लोज्ड फिगर है और ये लाइन सेगमेंट से बना हुआ है। तो इसका रीजन भी हम लिख देते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि it is a polygon. इसका रीजन हम इस तरह से दे सकते हैं, it is a polygon because it is a closed figure made with line segments. ये क्लोज फिगर है और लाइन सेगमेंट से बना हुआ है, इसीलिए ये एक पॉलीगॉन है। क्वेश्चन नंबर सी में यहाँ पे एक सर्कल दिया हुआ है, तो ये पॉलीगॉन नहीं है क्योंकि ये कर्व लाइन से बना हुआ है, लाइन सेगमेंट इसमें यूज नहीं हुआ है। तो इसका हम रीजन लिख सकते हैं, it is not a polygon. इसका रीजन हम इस तरह से लिख सकते हैं, it is not a polygon because it is not made with line segments, क्योंकि यह लाइन सेगमेंट से नहीं बना है इसीलिए यह पॉलीगॉन नहीं है। डी नंबर में क्या दिया हुआ है, यहाँ पे ये साइड लाइन सेगमेंट यहाँ पे यूज हो रहा है दो साइड में, लेकिन ये तीसरा जो साइड है उसमें कर्व लाइन यूज हो रहा है, इसमें लाइन सेगमेंट नहीं है, इसीलिए ये पॉलीगॉन नहीं है। तो इसका हम रीजन यहाँ लिख सकते हैं। इसका रीजन इस प्रकार हो जाएगा, it is not a polygon because it is made with a curve side, इसमें एक कर्व साइड यूज हुआ है इसीलिए ये पॉलीगॉन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू, यहाँ पे दिया हुआ है नेम ईच पॉलीगॉन, ये पॉलीगॉन सभी है, ये सभी पॉलीगॉन है और इसका नाम लिखना है। तो यहाँ पे फोर साइड यूज हुआ है, तो फोर साइड में क्या नाम होता है, जिसका फोर साइड होता है उसको हम लोग कहते हैं क्वाड्रिलेटरल। तो यहाँ पे क्वाड्रिलेटरल इसको यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये हो गया क्वाड्रिलेटरल। और ये हम देख रहे हैं ये पॉलीगॉन, इसमें थ्री साइड्स यूज हुआ है। ये ट्रायंगल हम लोग ऐसे ही जानते हैं कि ये ट्रायंगल है, तो इसको लिख देते हैं यहाँ पे ट्रायंगल, ये हो गया। उसके बाद यहाँ पे one two three four five, five vertices है, इसका मतलब है कि ये पेंटागोन है, पांच कोना है, फाइव साइड यूज हुआ है तो पेंटागोन इसको लिखते हैं। हुआ है ये हो जाएगा पेंटागोन, पेंटागोन हो गया यहाँ पे। इसमें कितने कोना, one two three four five six seven eight, eight vertices है, तो इसका मतलब है कि एट लाइन सेगमेंट भी है। तो एट जो वर्टाइसेस होता है उसको बोलते हैं ऑक्टागोन, तो इसको ऑक्टागोन लिख देते हैं, ऑक्टागोन, ये हो गया ऑक्टागोन। इस तरह से इसका नाम हम दे देंगे, यही आंसर हो जाएगा। Make two more examples of each of this, इसका और एग्जाम्पल, दो दो एग्जाम्पल और बनाने के लिए कह रहा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, आ, इतना आप जान गए तो इसको अलग-अलग टाइप से बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।